Hello friends, welcome back to my channel. मैं स्मिता। आज के वीडियो में मैं आपके साथ शेयर कर रही हूँ।
फेस्टिवल के लिए no onion no garlic thali, जिसे हम 45 मिनट में रेडी करेंगे। ये थाली आप 30 टू 45 मिनट में रेडी कर सकते हैं। सुपर सिंपल है और सारी ही चीज़ें इसमें हमारी एकदम परफेक्ट बनती हैं। तो चलिए देख लेते हैं किस तरह से बना सकते हैं ये थाली। किसी भी थाली को बनाने के लिए उसकी प्री प्रिपरेशन आप पहले से कर लें। जैसे मैं खीर बना रही हूँ तो यहाँ पर ये गोविंदो भोग राइस हैं जिन्हें मैं ऑलरेडी सोक करके रख दूँगी पहले ही। साथ ही मैं छोले बनाऊँगी तो छोले भी मैंने रात में भिगो कर रख दिए थे। तो ये देखिए ये भी फूल कर अच्छे से रेडी हो गए हैं। राइस भी हमारे सोक हो गए थे और ये मैंने दूध निकाल कर इसको थोड़ा सा कढ़ा लिया था पहले ही और अब मैं इसको राइस कुकर में बनाने वाली हूँ तो ज़्यादा देखना नहीं पड़ेगा खीर को। तो सबसे पहले मैंने खीर को ऐसे दूध को हीटअप करने रखा है, इसमें राइस अभी नहीं डाला है और इसके साथ ही छोले मैंने यहाँ पर रख दिए हैं गैस पर। इसमें मैं डालूँगी थोड़ा सा नमक और थोड़ा से इसमें जो खड़े मसाले होते हैं वो मैं ऐड करने वाली हूँ और उसके बाद इसमें हम पानी थोड़ा सा बढ़ा देंगे और इसको बंद कर देंगे और इसमें कम से कम पाँच से छः सीटियाँ आने तक इसको इसी तरह से प्रेशर कुक करेंगे। तो जब तक छोले कुक होते हैं और हमारी खीर के लिए दूध कट रहा है तब तक यहाँ पर मैं वेजिटेबल्स को कट कर लूँगी। तो जो भी वेजिटेबल आपको यूज़ करनी है उनको आप रात में ही धोकर अच्छे से रख लें ताकि वो सुबह के लिए ड्राई हो जाए और उसके बाद फिर उनको कट करना शुरू करेंगे। मेरे पास यहाँ पर आज बहुत ज़्यादा सब्जियाँ नहीं थी कट करने के लिए क्योंकि मैं तुरई बना रही हूँ और साथ ही बना रही हूँ छोले और पनीर की सब्ज़ी। तो इसमें बहुत ज़्यादा चॉपिंग कटिंग नहीं है, जस्ट टमाटो को मैं मोटा मोटा चॉप कर लूँगी और उनको दो चीज़ों के लिए मैं यूज़ करने वाली हूँ। तो यहाँ पर मैंने पाँच मीडियम साइज़ के टमाटो लिए हैं। तोरी को भी मैं छिलका नहीं उतार रही हूँ, उसको मैं सूखी सब्ज़ी बनाऊँगी। तो ये मैं बड़े बड़े पीसेस में इस तरह से इसे कट कर दूँगी, इसलिए मैंने स्किन को अच्छे से रब करके इसके क्लीन किया है। इसके साथ ही यहाँ पे जो अदरक रखा हुआ है तो वो मैं हल्का सा क्लीन कर लूँगी और जितना पीस मुझे चाहिए उतना मैं निकाल लूँगी। तो इस तरह से हमारी ये प्री प्रिपरेशन हो जाएगी सब्जियों की। एक बार आपकी सब्जियाँ जब कट हो जाएँ उसके बाद आप उस तरह से सब्जियों को कुक करना शुरू करें जिस तरह से उनका कुकिंग टाइम है, यानी कि जो सब्जियाँ ज़्यादा टाइम लेने वाली हैं उन्हें आप पहले कुक करें और जो कम टाइम लेने वाली हैं उसको बाद में। तो सबसे पहले मैं पनीर की जो सब्ज़ी बनने वाली है वो ग्रेवी की तैयारी मैं करूँगी। तो ग्रेवी को मैं पहले इस तरह से पकाऊँगी। तो उसके लिए मैंने एक पैन में लिया है थोड़ा सा अदरक, मिर्ची और उसके साथ मैंने यहाँ पे दो टमाटर जो कट किए थे मोटे मोटे चॉप वो मैंने डाल दिए हैं। और यहाँ पर लगभग एक मुट्ठी भर के मैंने इसमें डाल दिया है काजू और अब इसमें थोड़े से खड़े मसाले और इसमें डाल देंगे हम पानी, क्योंकि प्याज वगैरह हमें यूज़ नहीं करना है। तो बस इस सिंपल से इंग्रेडिएंट को हम अच्छे से बॉईल करने के लिए रख देंगे और जब इनमें बॉईल आ जाएगा फिर हम इसे ठंडा करेंगे और फिर इसको हम ग्राइंड कर लेंगे।
पनीर वाला मसाला मैंने अलग निकाल दिया है और सेम पैन को थोड़ा सा क्लीन करने के बाद इसमें मैं बना रही हूँ तुरई की सब्ज़ी। तो तुरई मैं घी में बना रही हूँ, तो यहाँ पर एक बड़ा चम्मच घी लेंगे। ये बहुत ही सिंपल सब्ज़ी मैंने ऑलरेडी शायद आपके साथ शेयर भी की होगी ये। और इसके साथ मैंने थोड़ी सी हींग डाली है, जीरा डाला है और इसको अच्छे से क्रैकल होने देंगे। इसके बाद इसमें हम ऐड करेंगे जो हमने तुरई मोटी मोटी कट की है छिलके के साथ में, इसको अच्छा सा इसमें एक मिक्स दे देंगे। यहाँ पर बस ये सिंपल से इंग्रेडिएंट इसमें रहते हैं, बहुत ज़्यादा कुछ भी इसमें नहीं ऐड करना होता। यहाँ पर अदरक का अगर आपको फ्लेवर पसंद है तो थोड़ा सा अदरक इसमें ग्रेट करके आप इस तरह से डाल दें। तो ये देखिए थोड़ा सा मैं ग्रेट कर रही हूँ और ये बिल्कुल अच्छे से ग्रेट हो जाता है। इस तरह से ग्रेटर की हेल्प से जब हम करते हैं, आप इसे कूटनी से भी कूट सकते हैं। इसको भी हम इसमें अच्छे से मिक्स कर देंगे। इसमें आप हल्के से माइल्ड मसाले ऐड कर सकते हैं, जैसे थोड़ी सी हल्दी, रेड चिली पाउडर और धनिया पाउडर। तो हल्दी की क्वांटिटी मैं कम रख रही हूँ और धनिया मैंने इसमें ऐड किया है और रेड चिली पाउडर, इसको अच्छा सा एक मिक्स दे देंगे। अगर आपको थोड़ा सा खट्टा पसंद है तो हल्का सा अमचूर पाउडर डाल सकते हैं। नमक इस टाइम नहीं डालेंगे और इसको कवर करके हम इसी तरह से छोड़ देंगे। पनीर वाला जो मसाला है उसे भी मैंने चॉपर में अच्छे से बारीक कर लिया है। इसके बाद छोले हम देख लेंगे, छोले भी अच्छे से गले हुए हैं। अब हम यहाँ पर एक पैन लेंगे और इसमें हम बनाएंगे पनीर वाली ग्रेवी, क्योंकि हमने मसाला भी ठंडा होने के बाद ग्राइंड कर लिया है। तो यहाँ पर मैंने थोड़ा सा घी डाला है, उसमें डाला है जीरा और जीरे के साथ ही थोड़ी सी रेड चिली डाली है ताकि अच्छा सा कलर आए। उसके बाद जो ग्राइंड किया था मसाला वो मैंने ऐड कर दिया और उसको अच्छे से भून लिया था ताकि तेल लूज़ आउट हो जाए। उसके बाद इसमें बेसिक मसाले धनिया, हल्दी, गरम मसाला, रेड चिली पाउडर मैंने इसमें ऐड किया और आप देख सकते हैं कितनी कम क्वांटिटी में ये डाला है मैंने। इसके बाद जो ग्राइंडिंग जार में मेरा थोड़ा सा रह गया था मसाला उसको मैंने पानी के साथ इसमें ऐड कर दिया है और सेम ब्लेंडर की हेल्प से मैं जो टमाटो मेरे पास बचे हुए थे उनको भी प्यूरी कर लूँगी और इसे हम यूज़ करेंगे छोलों में। तो ये मैं अगारों का जो ब्लेंडर है उसी में ही सारा कर रही हूँ। साथ ही पनीर को भी छोटे छोटे पीसेस में इस तरह से कर देंगे, तो जिस साइज़ के भी आपको पीसेस चाहिए आप उस तरह से पनीर को कर सकते हैं। ये बिल्कुल बेसिक रेसिपी है, इसमें मैं कुछ भी मैरिनेट वगैरह नहीं कर रही हूँ और ना ही पनीर को फ्राई करूँगी। एज it is इसको ग्रेवी में हम डाल देंगे। तो ये ग्रेवी में एक अच्छा सा बॉईल आ चुका है और इसमें हम पनीर को ऐड कर देंगे। पनीर को कुक होने में ज़्यादा टाइम नहीं लगेगा, जस्ट ग्रेवी आप देख लें कितनी थिक या थिन आपको चाहिए। लास्ट में एक क्यूब को मैं इस तरह से क्रश करके इसके ऊपर डाल दूँगी। इस तरह से ग्रेवी में काफ़ी अच्छा फ्लेवर आ जाता है और आपको क्रीम भी ऐड करने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। साथ ही इसमें ऐड कर दिया मैंने थोड़ी सी कसूरी मेथी, गरम मसाला ऑलरेडी मैं इस मसालों के साथ में डाल चुकी हूँ। तो बस इसको अच्छा सा मिक्स दे देंगे और थोड़ा सा बॉईल आने तक कुक करेंगे। इसके बाद नेक्स्ट हम आटा नीट करके रखेंगे ताकि जब तक हमारी सारी चीज़ें होती हैं आटा भी सॉफ्ट हो जाए। तो यहाँ पर जस्ट मैंने बेसिक जो आटा होता है वो लिया है, उसमें थोड़ा सा नमक ऐड किया है। नमक के साथ इसमें मैं ऐड कर रही हूँ थोड़ी सी कसूरी मेथी और थोड़ी सी हम इसमें ऐड करेंगे अजवाइन। तो अजवाइन को हाथों से क्रश करके मैं इसमें ऐड कर रही हूँ। यहाँ पर मैं स्टैंड मिक्सर का यूज़ कर रही हूँ। हाथों से भी अगर डो बनाते हैं तो सेम चीज़ें ऐड करें, उनको अच्छा सा मिक्स दें और फिर उसमें पानी ऐड करके उसका हार्ड सा एक डो लगा दें।
यहाँ पर सिंपल रहता है, स्टैंड मिक्सर है तो उससे बहुत ही ईजी मेरा काम हो जाएगा। इसको मैं लगा दूँगी और साथ के साथ में और बाकी की तैयारियाँ भी कर लूँगी, क्योंकि मॉर्निंग का टाइम रहता है, घर में और सारे काम भी हैं। तो ये मैं इस तरह से स्टैंड मिक्सर में पहले थोड़ा थोड़ा पानी करके डालूँगी और उसके बाद मैं इसमें अंदाजे से ही पानी ऐड कर रही हूँ, क्योंकि इसके लिए हार्ड डो चाहिए। जब तक ये डो नीड हो रहा है मेरा, यहाँ पर मैंने छोलों के लिए भी तैयारी कर दी है। तो कढ़ाई में मैंने तेल डाला है और तेल में मैंने ऐड किया है जीरा, और जैसे ही जीरा क्रैकल होता है इसमें हम ऐड करेंगे तेज पत्ता। खड़े मसाले ऑलरेडी मैंने बॉईल करते हुए छोले में डाले हुए हैं तो वो मैं इस टाइम नहीं डालूंगी और इसको अच्छे से मिक्स दे देंगे। थोड़ी सी रेड चिली पाउडर अगर आप तेल में डालते हैं उससे कलर बहुत अच्छा आता है, तो यहाँ पर भी मैंने वही किया है। पहले थोड़ी सी रेड चिली पाउडर डाली है और उसके बाद इसमें जो टमाटो मैंने ग्राइंड करा था वो मैं इसमें ऐड कर दूँगी सारा, और इस मसाले को भी अच्छे से हम भून लेंगे। छोले भी मैं बहुत सिंपल बनाने वाली हूँ, बहुत ज़्यादा इसमें मसाले नहीं हैं, बट इसमें जो मैं घर पर प्रीमिक्स बना के रखती हूँ छोले प्रीमिक्स, इसको मैं थोड़ी सी क्वांटिटी में इसमें डालूँगी ताकि ग्रेवी थिक हो जाए। और इसके बाद इसमें छोले मसाले डालेंगे। तो छोले मसाले और छोले प्रीमिक्स दोनों अलग अलग होते हैं। प्रीमिक्स को आप डायरेक्ट छोलों के ऊपर भी डाल दें तो बहुत ही अच्छे वो हो जाते हैं, लेकिन मसाला आपको उस टाइम पे डालना है जब आप ग्रेवी रेडी कर रहे हैं। यहाँ पर मेरा डो भी हो गया था इतनी देर में, तो उसमें मैंने थोड़ा सा ऑयल डाला है और इसको अगेन थोड़ी देर के लिए नीड होने के लिए छोड़ दिया है ताकि ये बाहर से भी अच्छे से सॉफ्ट हो जाए। यहाँ पर खीर देखिए हो गई है अच्छे से, थोड़ा सा इसमें टाइम है अभी, तो इस टाइम पे मैंने राइस कुकर को ओपन किया है और इसमें ऐड कर दिया है शुगर। तो जितना भी शुगर आपको ऐड करना है वो आप इसमें ऐड कर दें। मैं घर में कुछ भी इसमें ड्राई फ्रूट वगैरह नहीं डालती हूँ, तो मैंने इसमें कुछ भी ऐड नहीं किया है। इधर हमारा मसाला भी अच्छे से कुक हो गया है। इसमें हम नमक डाल देंगे। नमक मैंने छोले बॉईल करते हुए भी डाला है, तो यहाँ पर मैंने नमक बहुत ही कम क्वांटिटी में ऐड किया है और बाद में हम इसको एडजस्ट कर लेंगे। तो जितने भी छोले थे ये मैंने इसमें ऐड कर दिए हैं। जो भी खड़े मसाले आपको दिख रहे हैं उनको आप निकाल दें और हल्का सा मैश करके छोलों को हम पकने के लिए छोड़ देंगे। पहले थोड़ा सा भून लें, उसके बाद इसमें पानी बढ़ा दें और उसको कवर करके हम अच्छे से बॉईल आने तक कुक होने देंगे। यहाँ पर थोड़ा सा पानी मैं और बढ़ा दूँगी, साथ ही इसको बड़ी गैस पे मैं शिफ्ट कर रही हूँ ताकि इसको मैं आराम से छोड़ सकूँ इसी तरह से, और तब तक मैं अपनी पूड़ियों की तैयारी कर लूँगी। तो यहाँ पर मैं गर्म पानी रखती हूँ केटल में, जो भी सब्जियों में मैं एक्स्ट्रा ऊपर से पानी डाल रही हूँ वो सारा मैं गर्म ही डाल रही हूँ ताकि उनका टेस्ट नहीं बिगड़े और वो एक टेम्परेचर मेंटेन रहे। तो ये देखिए छोले भी मेरे ऑलमोस्ट डन ही हैं, बस इनको एक दो बॉईल आने के लिए मैंने छोड़ना है। इसके ऊपर मैंने थोड़े से अदरक के जूलियन और हरी मिर्च डाल दी है। आप इन्हें चाहें तो लास्ट में भी डाल सकते हैं जब बॉईल अच्छे से आ जाए। मुझे पानी थोड़ा सा कम लग रहा था तो मैंने थोड़ा सा और पानी डाल के इसको इस तरह से कवर करके छोड़ दिया है।
नेक्स्ट पूरियों की बारी आती है और आटा मैं आपको दिखाती हूँ कितना सॉफ्ट बना है। तो आधा ही आटा मैं इसमें से ले रही हूँ अभी और इसकी पहले लोइयाँ तोड़ के इस तरह से रख देंगे और उसके बाद हम इससे बनाएंगे पूरी। तो जितना भी आटा रहता है उसे आप ढक कर रखें, अदरवाइज़ वो हार्ड हो जाता है। तो इस तरह से लोइयाँ बना के मैं इसी तरह से इसी बॉक्स में रख दूँगी और जितनी मुझे अभी बनानी होंगी उतनी मैं बेल कर इस तरह से रख दूँगी। उसके बाद अकेले जब काम करते हैं ना तब आपको पूरी पहले से बेल कर रख दें तो बहुत ईजी हो जाता है। अगर कोई साथ में है तो साथ के साथ आप पूरी बनाएं और उसे फ्राई भी करते रहें, बट मैं अकेले बना रही हूँ तो मैं पहले पूरियाँ थोड़ी सी बना कर रख लूँगी और उसके बाद फिर उन्हें फ्राई करूँगी। तेल भी मैंने साथ के साथ गर्म करने के लिए रख दिया है। पूरियाँ हो जाने के बाद मैंने गैस बंद कर दिया था, तेल गरम था तो इसमें मैंने कुछ पापड़ भी इस तरह से फ्राई कर लिए हैं। अब हमारी थाली पूरी कंप्लीट है तो इसको हम लगा लेते हैं। तो सबसे पहले थाली में मैंने रखा है पनीर, छोले, खीर, दही। रायता मैंने नहीं बनाया है क्योंकि काफ़ी हैवी हो जाता है उसकी वजह से। और यहाँ पे तुरई की सब्ज़ी, गर्मा गर्म पूरियाँ, पापड़ और एक मैंने फ्रूट रखा है। आप इसमें सैलड, अचार और भी चीज़ें रख सकते हैं, चटनी वगैरह अगर आपने बनाई है। और ये थाली हमारी कंप्लीट हो गई है।
तो कैसी लगी आपको ये सात्विक थाली जो कि अनियन गार्लिक के बिना बनी हुई है और बहुत ही क्विक बन जाती है और काफ़ी टेस्टी भी लगती है। तो उम्मीद करती हूँ आज का वीडियो आपके लिए हेल्पफुल रहा हो, आपको पसंद आया हो। अगर पसंद आता है तो वीडियो को लाइक ज़रूर करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और अपना फीडबैक शेयर करना नहीं भूलें। मैं मिलती हूँ किसी और नई इंटरेस्टिंग वीडियो के साथ, तब तक के लिए bye, thank you, thanks for watching, have a nice day.